साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. ब्रांडिंग और मार्केटिंग के दम पर पूरे देश पर राज कर रही मोदी सरकार के लिए कोरोना वैक्सीन अब संजीवनी बूटी की तरह साबित होने जा रही है। ये मैं इस आधार पर कह रहा हूँ कि कोरोना वैक्सीन आने से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा को जिस तरीके से कोरोना वैक्सीन यात्रा के तौर पर महिमा मंडित करते हुए उसके प्रचार अभियान के तौर पर चलाया जा रहा है, वो भांड मीडिया के लिए भी एक तरीके से संजीवनी है। इसलिए क्योंकि कोरोना वैक्सीन यात्रा और कोरोना वैक्सीन की घोषणा करने से पहले उनके पास कोई मुद्दा चलाने को नहीं था, तो वो किसानों को खालिस्तानी आतंकवादी साबित करने पर तुले थे। अब उनका सारा फोकस घूम फिर करके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोरोना वैक्सीन की यात्रा पर, और अब सर्वदलीय बैठक में उन्होंने घोषणा कर दी कि देश को जल्द ही कोरोना वैक्सीन नसीब हो जाएगी। इस देश का नागरिक होने के नाते मुझे भी इस बात की बेहद खुशी होगी कि भारत में जल्द से जल्द कोरोना वैक्सीन बन जाए। लेकिन एक सजग नागरिक होने के नाते मुझे इस बात की भी चिंता है कि जिस तरीके से पहले नोटबंदी और तालाबंदी को एक ब्रांडिंग और मार्केटिंग की तरह प्रस्तुत किया गया था और ये दोनों ही वन मैन शो बन गए थे, जिसका जिसका परिणाम आज तक देश भुगत रहा है। नोटबंदी के परिणामों के फलस्वरूप देश की जीडीपी बुरी हालत में चली गई है। बिना सोचे समझे दूसरे देशों की नकल करते हुए आनन फानन में जिस तरीके से देश में तालाबंदी कर दी गई थी, क्योंकि उस समय सरकार को एनआरसी, सीए समेत तमाम सारे विरोध प्रदर्शनों से बचना था। इस बार किसानों का विरोध प्रदर्शन सामने है तो कोरोना वैक्सीन को सामने ला करके किसानों के प्रदर्शन को दबाने की कोशिश की जा रही है। कोरोना संकट से जूझने में बुरी तरीके से नाकाम प्रधानमंत्री साबित हुए नरेंद्र मोदी जी देशवासियों को जहाँ ताली थाली में उलझाए रखे हुए, वहीं पर उनकी भांड मीडिया अब देशवासियों को वैक्सीनेशन के खेल में, इवेंट मैनेजमेंट में, प्रचार अभियान में उलझा करके रखना चाहती है। इसलिए मैं तमाम सारे लोगों से बार-बार अपील करता हूँ कि आपको वर्तमान मीडिया के चरित्र को समझना चाहिए, क्योंकि यही आपके बेडरूम और ड्राइंग रूम में पहुंच करके आपकी मानसिकता को बदलने का काम कर रहे हैं। एक तरफ सरकार यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हम पूरे देश भर में कोरोना वैक्सीन बांटेंगे, उसके दो दिन बाद ही केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव कहते हैं कि हम पूरी आबादी को टीक, पूरी आबादी का टीकाकरण नहीं कर सकते मुफ्त में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो घोषणा करते हैं सर्वदलीय बैठक में, आज ही उस बैठक में वो ये नहीं बताते कि कीमत क्या रखी जाएगी। वो कहते हैं कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार मिलकर के तय करेगी। मतलब उनहत्तर हजार करोड़ रुपए के जिस देश का पूरा स्वास्थ्य बजट है उनहत्तर हजार करोड़, उस देश में सत्तर हजार करोड़ से ज्यादा की वैक्सीन अगर कैसे लगाई जाएगी, इसका रोड मैप मोदी सरकार के पास नहीं है। मेरी चिंता इसी बात को लेकर के है कि अभी तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सारे शो वन मैन शो साबित हुए हैं, देशवासी उसका दंश आज तक झेल रहे हैं। इसलिए वैक्सीनेशन का शो वन मैन शो बनकर के न रह जाए, जो जरूरतमंद लोग हैं उन लोगों तक वैक्सीन समय के साथ पहुंच पाए। किसानों के मुद्दे को केवल डाइल्यूट करने के लिए अगर ये घोषणा की गई है तो देशवासी एक बार फिर से ठगे जाएंगे, छले जाएंगे। मैं जो शक जता रहा हूं, अगर आपको उस पर जरा भी संदेह है तो कुछ दिन पूर्व से ही मीडिया ट्रायल जिस तरीके से किया जा रहा है प्रधानमंत्री की वैक्सीन यात्राओं का, उस पर एक बार नजर दौड़ा लीजिए। अहमदाबाद में जाइडस बायोटेक पहुंचे, उसी दिन पुणे में सीरम इंस्टीट्यूट पहुंचे, उसके अगले ही दिन हैदराबाद में भारत बायोटेक पहुंचे। इन तीनों यात्राओं का इस तरीके से प्रचार प्रसार किया गया मानो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई अनोखी यात्रा पर जा रहे हों। इसके अलावा अगले दिन ये दिखाया गया कि इन कंपनियों के अलावा उन्होंने तीन अन्य निजी कंपनियों के कर्ताधर्ताओं से ऑनलाइन चर्चा की है और इस बात को लेकर के चर्चा हुई है कि आखिर वैक्सीन कब तक बन जाएगी। इसके बाद मुख्यमंत्रियों से भी चर्चा की गई वैक्सीन को लेकर के। अभी तक देशवासियों को न कीमत बताई गई, न ये बताया गया कि ग्रामीण क्षेत्र में अभियान कैसे चलाया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो ये कहते हुए लोगों के सामने आए थे कि सर्वदलीय बैठक के बाद आपकी एक एक शंका का समाधान करने आ रहा हूं, उनका कोई भी उत्तर उठा के देख लीजिए, उसमें यही है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार मिलकर के इस काम को अंजाम देंगे। तो ये तो हमको पहले ही पता है, इसमें कोई भी अनोखी बात नहीं है। हाँ, एक बात जरूर उसमें लोगों के लिए शायद समझने वाली है। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि कोरोना वैक्सीन सबसे पहले कोरोना वॉरियर्स को, बुजुर्गों को, स्वास्थ्य कर्मियों को, डॉक्टर्स को दी जाएगी, लेकिन ये घोषणा की गई है। इससे पहले जिस तरह की घोषणाएं की गई, चाहे वो पीपीई किट को मामले को लेकर के हो या किसी भी अन्य इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में, सारी घोषणाएं केवल इवेंट मैनेजमेंट तक सीमित रही। तो कुल मिलाकर के मेरा अनुरोध सिर्फ ये है, किसानों के मुद्दों से ध्यान हटकाने की जरूरत नहीं है। देश का अन्नदाता इस ठंड में दिल्ली में पड़ा हुआ है अपने हक और अधिकारों की डिमांड के लिए, इसलिए कोरोना वैक्सीन एक अहम पार्ट हो सकता है, लेकिन इतना भी अहम नहीं है कि सारे दुख दर्द तकलीफ भूल करके, सारे मुद्दों को भूल करके, अपने उत्पीड़न को भूल करके, अपने रोजमर्रा से जिंदगी से जुड़ी हुई जरूरतों को भूल करके केवल और केवल आपका ध्यान कोरोना वैक्सीन की तरफ चला जाए। कोरोना वैक्सीन के महिमा मंडन से पहले जरूर याद करिएगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के, के कार्यकाल में ये देश पूरे विश्व में दूसरे नंबर तक पहुंच गया और उनके मित्र ट्रंप की अगुवाई में अमेरिका पूरे विश्व में नंबर एक पर हो गया, जहां कोरोना संक्रमण सबसे ज्यादा फैला था। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।